हेलो सातियों तो आपको जैसा पता व्रिक के लिए आपकी एक टॉप हो यह था जो साथवी क्लास थी जै आपकी एट्थ क्लास है इसमें पर व्रिक का जो बच्चाव का पूर्शन है वो जानेंगे दोस्तों पहले विता तो इसमें बिक के बॉंड और विक का जो आपको मटेरियल बहुत बड़ा हुआ इसका वर्ट आपको जो इंपोर्टेंट चीज़े रहेंगी वह बहुत कम रहेंगी तो मैं आपको समझाता जाओंगा कि आपको किन किन चीजों पर बिसेस द्यां देना और मां कि मैं समझाओंगा सब कुछ न तो मेरे बारे चोटा स सबसे पहले आप देखो रूल फुर गुड वांडिंग इन अच्छी ब्रिक मैसरी आप कर ले हो तो उसके कुछ रूल्स रहते हैं जहां से कुष्ण आये वही कुष्ण में आपको तारां क्लियर जी पहली बात पढ़िए आप इन दा व्रिक में ब्रिक वर्क दा अमांट लेप शुडवी मिनीमम बन फोर्ट एलोंग दा लेंट ओफ वाल लेंट और दाव अच्छा जो आपका उबन लेप करते ना ब्रिक को जैसे ब्रेक है क्लियर जे लंबाई को क्या कहते हैं आप इस्टेक्चर क्या कहते हैं इस्टेक्चर और जो आपकी चोड़ाई रहती य यह तो आपको पताई है तो आप बुक क्या रहा है जो ब्रिक वरक अब करते हैं तो इसमें जो ऑबलेट आप करते हैं तो लंबाई में बिन्यों बन फोर्थ करना चाहिए देखो बन फोर्थ ऑप ब्रिक आंग में बतांगो अवरलेप कैसे काते जैसे स्कूपर कोई इस टेक्चर चड़ा रहा है ऐसे इस टेक्चर होना किये तो जो अवरलेपिंग करना एक दूसरे पर तो बन फोर्थ अगर लंबाई में आप देखें तो लंबाई मे अगर आप तो बन फोर्थ यह और अगर आप तो बन वाई टू यह आप चाहिए क्लिए तो जी दोनों ही पॉइंट आपके पूश्चन आ चुके है एक्जाम में तो इन दोनों कोई जम में इस्टार उना दो उसको आपको पढ़ना क्लिए प्डियाप में प्रोवाइड कर टेलीग्राम पर आपको लिंक डाल दूँगा कहीं से भिया पीडियाप आपके पास जिवाली पहुंच जाए क्लियर बीसुग यूज उनिफॉर्म ब्रिक्स इंदा ब्रिक वर सुबी कें एजिली गेट दा जितो सिंपल सी उनिफॉर्म होना चाहिए कोई दिक्र नहीं बा लंगेस्ट स्खेट ब्रिक्रणा इस्टर तुलियए तो आपको पता है जो क्रीक्ठ देख्राइब एस शक्लियर और स्टट फेश स्टस्टररिक्स यह ठर्म इवाद सब्सक्राइब की जो लेंगे इस समझा देता हुए अच्छा के नेपर करें यह कीन क्लॉजर रहता है अप में जैए आपका है और इसकी को में इस अच्छे बता रहेता हुए यहां पर देखना है टोटल पूरी ब्रिक ती नीचे देखो डाइग्राम आपको देख रहा हुआ इसको मैं हाप काट दिया और बहुत इसको काट दिया है आपको अच्छे से डाइग्राम खुजकर में आपको लगा दिये यह देखो पहब रेक्स लगी लेंगे तो इसके बाकी सभी चीज़ें से में बट लेंगे खाट दिया हाफ काट दिया उसे क्या वहां गला रहता है आपको डाइगराम अच्छे सार तो आपका आसानी से आसर मिल जाएगा नेस्ट है प्रुशित के लोजर तो किंप लोजर में क्या रहता है देखो एक ब्रिक रहती है उसकी आदी लंबाई एक पेसपा आधी लंबाई और एक पेसपा आधी चोड़ाई वहां से आप काट दोगे जिवारा पोर्षन तो आपको क्या हो जाएगा बॉकिंग क्लोजर आपकी बन जारी बॉल्ब क्लोजर में क्या रहता है आप देखो दूसरे पेसपा कि क्या टोटल चोड़ाई ले लेंगे और एक पेसपा क्या आधी चोड़ाई लेंगे जहां से आप पाट दोगे तो क्या हो जाएगा आपका बाकी का पोर्षन पचा बॉल्ब क्लोजर इसकी डेपनेशन भी पढ़ लीजिए क्लोजर के रहता है यह ब्रिक कटे कॉनर एंड जॉन दा मिडल पॉइंट्स ऑफ दा ब्रिक एंड लेंद यह एक ब्रेक थी देखो इसका देखो यह पूरी ब्रेक है माने चलो जो ब्रेक है जहां देक थी तो मैंन इसको काट दिया इसको क्या करती है इसको क्या करते हैं किंग लोजर ओके जी देखो इस पकास आप थोड़ा देख लिए कि यह आपका आता है बल्ड क्लोजर के रहता है जब आप इस पेसे 30 से 35 डिगरी के बीच में आप काटते हो तो यह पूर्शन कटने के बच्चा हुए है इसलिए जो आली क्लास थोड़ी लेंथ ही हो सकती क्यों जास कुछर्स बहुत बनते हैं आपके ब्रिक में सारी से क्लियर दो बॉल्ड क्लोजर जो मैंने आपको बताया था जहां पर क्लियर जो बताता था इसकी और टेप्रेशन के चुप में आपको दाता हूं इन को फुल बित कर दिया काट दो वर्ड क्लोजर बन गया तो इनको थोड़ा सा प्लीज देहां रखी के जहां से कुछन बनते हैं जब मैं आपको एमसी क्यू कुछ कराओंगा तो आपको देखना पड़ेगा कि जिए क्लियर में आपको दाती है वह चालीस पैतालीस से साथ ड चेक कर लिए ना तो जहां पर तोड़ा कंक्यूजन है बटा थी से पैतालीस या रखना थी से पैतालीस से साथ भी अगर ऑप्सन हो दिया हो अगर मिटर्ड आपका पूंचा हो तो कोई देखने नहीं तो ऑप्सन वेरिएशन कर सकते हैं मलब एंगल इन दोनों में से की पैतालीस के आज सपास अगर आपका होता थी से पैतालीस पैतालीस आट तो मिटर्ड अपर आप उसे बोल सकते ना इस को इंस को और क्या रहता है तो क्या कह रहा है इट आलसो कट वरिक्स दा पोश्चन और दा कट फॉर्म एंगल अधर देन दा राइट अंगल एक रहता के लावा कोई भी आप एंगल से आप काट होगे इसके एकस्टीर पो एकस्टीर और इंसे क्या बोलेंगे इसको एंट्रिक बोलेंगे के लिए तो सिंपल चीज़ें एसी बुल्नोज क्लोजर के रहता है इसको राउंड से मैं काट दो एक कोनर को तो से बुल दिंग बुल्नोज क्लोजर इसी के बस डेपनेशन आगे तो आप थोड़ा माइंड माप में प्यार रख इसलिए को आप इदर में बना दिया बाल में तो इस प्रकार से आपका देगा इसको क्या राउंड राउंड एज बनाने के लिए आप यूठ करते हैं अब देखो बैट हो क्या कहते हैं अगर लेंथ को अगर ब्रिक को एक्रॉस टूप बिता आप काट होगे तो आप क्या हो जाए निक छोटी चोटी लेंथ को आप अगरट बनता समझ गए अगर कोई बरिक है अगर कोई बरेका है जैसे एब सब्सक्राइब खाट रहे हैं पि dedic अजagenे की ब्रिक कट और екотор यह त्षक्षण कंश्ट टूक्र काट रहे तो क्या हो जाएगा आपका बैट हो जाएगा जो बहुत सारे बैट है नाम आप क्या तक सकते हैं रखना हो तो बागी जरूत नहीं आपको न देखो हाँ बैट क्या हो जाएगा आधी लंबाई की अगर बिक बचेगी तो से हाप बिक क्या देंग इट पोर्शन आप देट कट आपको नहीं आपको समय ना देखो अब जो बिरिक लागी है तो इसमें क्या जी वाली बिरिक है पूरी लंबाई पने यह तर लंबाई देखो नमबाई पूरी जहां तक ती यहां तक ती बचा हुआ पूर्शन आपको बचा हुआ है तो उसे क्या बोल देंगे थ्री क्वाटर बोल देंग क्लियर हाप ब्रिक बोई में आप बोता दिया तो टोटल हाप बचे अब लेंद्ट वह काट दो वही बैटती क्वाइन्स जी कुशन आपका आया है तो इसको ध्यान रख लिए तो जे आप नाम में याद किए कापी बार आया है कुशन भी यहां से आया है तो इसको आप याद कि छोटी चोटी चोटी यह देखो आपको रड़्डा नहीं मानना कुछी यह को समझना मैं आपसे बोल लाँ इतना सारा में आप पढ़ांगा उसमें से आपको कुछ कुछ ही पॉइंट्स आपको नोट करने कुछ ही पॉइंट आपको देखने देहां लगने मैंने पहली बुल दिया तो यह वीडियो आपकी लम्मी हो जाएगी तो इस वीडियो में थोड़ा सब्द रखी है अब देखो यह इंप्टेंट चीज़ के टाइप्स ऑब बॉन् प्र-देखर रहते हैं इंस बॉन्ड रहते हैं इतने आप नपढ़ेंगे इसके लागर रहते colony रहते हैं टच बोन रहते हैं दॅ किससे क्विए परिशन है अगर आप इंग्रिस बॉंड कोई आप स across phone फेश्ण मौ घ्लीर तोні औसुन सब आपको बता देता हूं ना थोड़ा लंबा उन्हें वाला वीडियो इनमें पहुत जाना अंदर-अंदर की गए रहा ही तक में आपको इस्टार आपको मिल जाएगा इस्टार लगा हुगा आपको मिल जाए तो आपको वही चीज़ जो है नोट करनी ना इस्टेक्चर मॉंड ज़िए सभी इसब ब्रेक्च जो है उस्टेक्चर में हो लो आईसाप जैसे क्या हो जाएगा इस टेक्चर बॉंड हो जाएगा क्लिर तो इसमें क्या सबसे यह चैस्ट है मिनिमा यह तो आपको इसको क्या हाप प्रिक्स वाल भी बोलते ना आप देखो न इसकी लेंध किन की लेती तो अबिकोल इसको क्या बनाते इस्ट्रेक्ट्राइब दोगुद अब कर नाते बाकी इसमें कुछ important आपका है नहीं इसको आप ब्रीक बॉल भी कहते हैं clear अच्छे क्लिड जाए का मैंन फंक्ष्क्रोन विठीक वेसंगे वी स्ट्रक्चर के बंड और सूटेल बार्स बार्ट बदेन के लिए बैसेख्वी जो पोर्शन में बार्टОं नगी माज़्य को अब मुट्वार्ट अब एडर ब्रिक्स इन हेडर न विद्रियब सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो इसमें जितने भी अरेंजिमेंट है सब किसमें देखने हैं अच्छा हेडर बॉंड इन ब्रेक्स सुटिवल को तक कर्प सर्फेस आप बनाओगे तब कौन सी पॉन्द यूज़ोगी एडर बॉंद यूज़ोगी सब्सक्राइब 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 यूज़ोगी एडर बॉंद यूज़ोगी एडर बॉंद नहीं कर पाती है अच्छे तरीके से तो इसमें जाना कोई इंपोर्टेंट नहीं बाकि इतना द्यान दखते हो कट सब्सक्राइब यूज़ कर सकते हो ना तो सिंपल सा अभी आप लेती सारी पालतुव चीए पड़ें उस मेसे जहीं आपको देखना एडर बॉंद क्या रहती है जिसमें सभी कोर्स इसको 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 और सब्सक्राइब करते हैं और इसको बने वर्रेक्स वाल पूलते हैं एडर बोगों क्लिए इंग्लिस वोड्ड अब आंगा चलते हैं इंग्लिस वान्ड जी थुड़ा आपके लिए इंग्लिस वाणने जाहां सको कर्षेण मांका तो उसको अच्छे समयां लिए डेपनेसन और below course having the practice only इन्हेंमें बहुत जाना कंपियर ho गली में तीसरा रद्दा हो गया तीसरा रद्दा हो गया इसी से क्इसमें किय Kings बोलते हैं English में course के लिए अगर एक पूरा एडर का है तो उसके ऊपर या नीचे का क्या हो जाए इस टेक्चर का होना चाहिए यह निए एक इस टेक्चर एक एडर एक एक एडर ऐसे पूरा course आपका चला होना चाहिए क्लिए तो पुझे बोला बोलोग और बिलोग और इस टेक्चर ओंड इंग्लिस बांड की आपको पता हों चाहिए क्या होता इसकी डेपनेशन भी आपको बार बार पूझे आती है क्योंकि English और प्रॉपड की डेपनेशन लगबग एक तरीके एकी तरीके की होती है इसलीए कंप्यूजन होते है आई के बाद आपकी वो पूझे खतम होने बाली है दा मैंट एडवांटेज और यूजिंग इंग्लिस बांड इन दा कंस्टेक्शन are they are strongest bond in the brigsverse that make one stronger than other bond it is the particularly good appearance clear pretty good appearance English bond की एक खास यात है सबसे strongest bond होती है clear अगर आप से question पूचा जाएगा कि भाई ये सबसे strongest bond कौन से रहती है brick work में brick work की missionary में तो आपको बता ना है कि English want search जो है वह सबसे वेस्ट रहती है स्टेंट की महामले में clear तो सबसे अची स्टेंट की स्क्रेंट है English want की clear अब देखो मैं आपको फिर से बता देता हूं देखो एक structure course हो गया उसके बाद alternately एक header एक structure एक header एक structure जहां पर देहान लगना है इससे बोलते है क्यून क्योंद अपने पता क्यूंद तो करें जो जाता है कि ये लगातें तो लगाते छी में चौह आपको इसला प्लेसे ली आपक्नाना तो इंग्लिजस्पॉंड के डिलैस कि संदुल सेंटर वडुन की बात है नौनल समय तो इसमें जाना कुछ खास है नहीं जब में इस्ता आना हो तो उसी को आपको नोट करना ना अब देखो इसमें देख रहा है इसमें अब देखो इसमें एंग्लिस पढ़ा दिखा जिसमें अल्टरनेट तरीके से एक दूसरे के ऊपर नीचे लगे रहाता है क्लियर दूसरा क्या इसमें एडर को छोड़के कॉनर से उसमें कीन क्लोजर का यूज करते हैं कुछ पॉइंट है क्या करा इन दा इंग्लिस वन दा कोर्स कंसेश्ट अल्टरनेटली एडर और और इस टेक्टर को तो वही बात है जो बार-बार मैं आपको इतने देश समझा र जो कॉनर का एडर है उसके एक के बाद हमेंसे आपको कीन क्लोजर ही आपको पुट अप करना पड़े ही तो यहीं दो ही पॉइंट तो मैं आपको समझा रहा था तो यहां पर देखना है अब्री एडर इस सेंटर ली प्लेस आप दा इस्टेक्टर इसका मनलाव क्या है जो देखो जिए इसके बिल्कुल सेंटर में आपको आपको प्लेस करना थो नौर्मल सी बात है दा जॉंट आप द डिवर्क सेम कोर्स और इस्टैट्यट्ट्वाइड जॉंट्वाटर इस्टैट्वार्श वाइडर कोर्स मोटा अर डबल देन दा स्टेक्ट्ट्र कोर्स अच जहां पर मैंने इस्टा लगा दिये इसको सम्झो क्या करा है header courses mortar joints are double than structure courses इसमें क्या पूचा जाता है header course जब लगा होगे तो आपको joints की संक्या क्या होगा होगा है double होगा इसी दी सीदी clear तो mortar जब joints की संक्या होगा है तो क्या mortar भी double लगए clear अब छी देखो अब जहां से जहां तक आप देखो हैं तेको दॉबल जॉबल जॉब आपकि उपोंड न इसpower किसंग्या इस टीक्टर में एक अपको आचुका था धूड़ा सा आप deeply लीजिएगा जहाँ आपके पॉइंट ला इसको तो दो पॉइंट मैं समझा दित तीसरा पॉइंट जो आपके पेपर में आता है clear तो वही चीज़े मैं आपको समझा रहा हूँ पेपर नहीं पेश्टा लगा रहा हूँ बाकि चीज़े आपको पीडिये प्रोवाइड करा दूगा आप देखना इडिए clear इन इंगलिस बांट दा हैडर को सुड नौट स्टाट विट कीडियो यह जब एडर को सबसे पहले कीडियो के साथ सबसे पहले कीडियो के साथ नहीं हो सकता पहले आपको एक एडर लगाना पड़ेगा उसके बाद क्योंट कीक्षर आप लगा सकते हैं वही यह वाली बात को नीचे से फैरिपाई कर दिया कि इंकलूजर नोट रिक्वाड इन इस्टेक्चरवण मोह यह लाट है कि इसकी लेंद के बंफ करते हैं और प्रित में आप करते हैं बनाप आप आप अबलेप करते हैं तो बही छी हैं जो पहले ही बता चुका हूँ क्लियर अब आते हैं दोस्तों फ्लैमिस मॉल्ट क्लियर तो बहुत बढ़ा होने वाला आप चाहूं तो टू की स्पीड पर देख सकते हो आप निकाल निकाल देख सकते हो बट मैं इसी वीडियो में पूरा करा हूँ कि मुझे क्या है एक ही वीडियो अप्लोड करता हूँ दिन में साथ पंद्रा पीम पर तो समय जो आप जहां मटेरियल में आपको अभी दे मलब कंटेंट एक दिन में नहीं दे सकता है कि अभी स्टार्टिंग हो रही है आपकी अब दीरे दीरे अपन इसमें और एजापा करें है फ्लैमिस मॉंट इन एभी खोर्स इंपोटेंट चीज है कि जहां पर एभी खोर्स यानि प्रतीकोर्स में आपका जो है करो सरीयों जो होगा लेकिन इंग्लिस मॉंट भांड में क्या रहा हो था इंटर्नेटल है तो कि सा ब करो नीचे अब एक पूर्ण फुरा एक पूरा प्लैमिस का एक व कूरा रत्ता यह्कि है इसी में आपका § आपका § सभबक में हए स्थकर्चर हाँद एक ही कौर्स में यह होंगे नमेस में आपको आझ आपको चीज समय में आए तरो प्लेमेस बोर्ण्ड है विए कोर्स में पर इस टेक्चर हेडर क्लियर यह इंगलिस बांट में गाता है इंगलिस बांट में एक ही कोर्स में जो आपको इस्ट्रेक्चर और एडर आपको देखने को मिल जाएंगे यहां मैं आपको लेवर जो मैं जो आपको कारीगर आपको चाहिए तो वह क्या स्किल्फल कारीगर आपको चाहिए यहां पर करने के लिए कारीगर जोना चाहिए आपको इसमें चाहिए तो इसी आप देख सकते हो इस्टेक्चर है अकी कुर्स मा रहे है क्लिए जुँड तेख देख सकतो तो सब्नक्र आपको करा दिये जिससे कि आपको बिल्गली परेशान ही नहीं होगा क्योंकि इसको बनाने बहुत टाइम लगता चीजों को रहें जी कन्यों में अर्ची अर्ची तरोदर देखने में बट आपको मैं प्रुबाड करा रहा हूं एक जागे बच्च से कि मैं सुच रहा हूं आपको जाना इसको सिंगल प्लेमेस बॉंड और डवल प्लेमेस बॉंड में क्या रहता है इसमें क्या है इंग्लिस बॉंड और प्लेमेस बॉंड दोनों कहीं कुण पाया आते हैं इंग्लिस बॉंड और प्लेमेस बॉंड किसके लिए इस्टेंट के लिए और प्लेमेस बॉंड किसके लिए एपिरेंस के लिए देहा रखना एपिरेंस जो रहता है एपिरेंस है नहीं प्लैमिस वर्ड इसको डेड़ ब्रेक वाल वोल्ट डेड़ ब्रेक की बोले तो थ्री वाई टू यह गोगा डेड़ ब्रेक्स यह एक और आधी इतनी तिकने स्क्लेज को यूज करते हैं जहें पर वह इस सब चीज़ है बता देख सिंगल प्लमिस वर्ड ब्रिक्स बॉल्ड तो कभी कभी कुछिए अंग्लिस वर्ड तो यहां से कुछउण डेजर निकाले हैं तो आपको बहुत ही हो जाएगा क्यों मेरा बहुत सारा एक्स्पिरेंस आपके काम आ रहा है यहाँ वाइज उजिंग दा सिंगल फ्लैमिस बांड पर कंस्ट्रेक्शन और वाल वी कमाइंड दा स्टेंथ और वह इस्टेंथ के लिए इंग्लिस बांड और एक्परेंस के देखो देखो और डीपली आपको जाना नहीं बांके देखो भूए ठीवाइटो यानि डीड ब्रेक्टी लेंथ क्लिए आप यूज का सकते हो कुई रहों ने डावल फ्लैमिस बांड क्या है इंड डावल फ्लैमिस बांड अडर एंड इस्टेक्ट्चर आप अल्टरनिमि तो डबल को अगर आप कंपेरियन करोगे तो क्या रहेगा डबल फ्लैमिस बोल जे रहती है उसी का एपिरेंस जो सबसे अच्छा रहता है सुन्दर सबसे अच्छी रहती के लिए तो जाना जासे कुशन बने नहीं आप सिंपल साब देख लिए यह आपकी डबल फ्लैमिस बो कि मैं घुटरा योगी तब आप सिंगल फ्लैमिस के उजब कर सकते हो क्लिक यहम के इंटू में वाल की लंबाई होगी बंबरेक वाल के न्टू में लंबाई जो चोड़ा यह उगी तो आप डबल फ्लैमिस को और डेड्र के गुना में आगर और होगी होगी तो सिंगल प् स्वारी मुचाई कितनी होती है अब देखो जहां पर मिल जाएगा आपको देपने सब्सक्राइब गार्डन वॉल ब्रिक मैंसरी इज डेपने सब्सक्राइब बॉल यानि कि इसकी लंबाई चौड़ाई कि नहीं होगी बन ब्रिक वाल ज्यान लगना इंड हाइट आप दिस वाल डाज नौट ग्रेटर देन टू मीटर जिदेखो मिल गई न जो इसकी हाइट है को किनने से तू मीटर से अधिक नहीं होने चाहिए जो कुछन आया था आपका यही और यहीं के लिया मैं तो आप देखो अब जिखां दूना अब आप रटोगे न को कवर करना तो इंपोटेंट सी क्या है जो कि पेपर में आ चुकी है क्लियर दा गार्डन वाल इज यूज पो तक कंस्ट्रेक्शन अब दा वांड्री वाल कंपाउंड वाल गार्डन वाल वही गार्डन वाल तो गार्डन के लिए यूज होगी ना अच्छा यह भी दो प प्रेंश क्या है कि जहां पर जो लगा देना देखों इंग्ले सब्समें कि रहता है कि एक स्ट्रेक्ट्टर एक बट जब्स असक्ट इबाद बट चार से पांच आपके तीन से पांच आपके लगे जाएगो उसके बाद ही एक एक लगेगा तो इन चीहों को आपको बहुत बड़ा हुगा नहीं बनारा समझ नहां है मैं आपको एक पॉइंट की चीह बता रहा हुझे आपको गोई बाद मोट कर लो आप तो रहां ना चैको मैं जो तो पूर्ण आपको पढ़ा ना था इसलिए पूरा लिक के थीओरी बनवाकि में आपको डल वाई है न अब देखो फ्लैमिस गार्डन बाल में क्या है वह ही है प्लैमिस गार्डन बाल इस दा बोल डैट कंसे ट वन एहडर ए तो इसके साथ में से भी दियान लगना है इसके दो नाम हो रहा है क्लिए इन प्लेमेस गार्डन बॉर्ड बॉर्ण्ड इप इच कोर्स कंसिस्ट वन एडर एंड टू इस्टेक्चर इस टाइपस ऑफ दावन नून है जो मॉक बॉंड की डेपनेशन आ गई है तो इसको तो भाई सब आपको लगना है इसमें क्या करा है इसी प्लेमेस गार्डन बॉर्ड को क्या कहना है एक तो एडर लगा दो दो इस टेक्चर सब्सक्राइब करेंगी जब देखना इस प्रकार के डीपली क्या लगते हैं क्योंकि अपना कभी यहां तक ची है पड़ी नहीं यह के लिए पहले ही गोल दी थी लंबी होने वाली दोस्तों थोड़ा सा इंतजार और कर लिए आपकी क्लास बैस से बहुत जाना लंबी हो ग दोकि सब्सक्राइब करेंगे इस प्लैमेस गाड़न बाल एंड फ्लैमेस बोल एड़ एंड थी तु फाइब एस है इसमें अल्टरेटल रहती थी और इसमें तीन से पांच की बात रहते हैं तो नॉर्मल चीए बटा आपको यहां पर मॉक बॉन्ड आप प्यार रखना जि लगना ही लगना आ जहां से तो जो इस्टार बना दे वो चीह आप थोड़ा दा आहिलाइट करें रेंकिंग बॉंड कुछ नहीं है इसमें क्या कहते हैं इसको बोलेंग आफ रेंकिंग बॉंड बाकि और बहुत सारी चीह है तो आपकी आई नहीं है इसको भी किंट्रकास कह सकते हैं टायगमल बॉंड एहरिंग बेंड बॉंड जिग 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 बॉंड तो इनको आप नाम मागता है वैसे एक बार परना हो तो पर लेड़ा बागी का काम करेंगे वो एक मैसे लिए इच मोडिफाइड और इंग्लिस वोन जो मैंने स्टार्टिंग पाथा जिए कुछ न आया है तो देव किन्नी सारी बांड हो रही हो और आपके नाम पहली पहली कोई-कोई तो ऐसा हुआ पहली बाद नाम सुने होंगे मैं भी सच्छिता हूं मैंने पहली ब दोढ़ें मैं लॉट क्या था तो दूनता हूं तक मुझे पता पर ने कूड़ का पर को ना कि दो चीज़ यह चाहां पर आपको याद लगना है बांग की कुछ नहीं है ना जो देखो डच बॉंड आपका बोला है तो इंग्लिस बॉंड वह है जो तो वही बाली चीज़ है जो मैं आपको समझा देख लिए एक बार कंपेरियर कर लेगे कि उसको कंपेरियर कर लेगे आपकेवस सब्सक्राइबकावकर सब्सक्राइबक सब्सक्राइबकावकर फेफ़े i2 चुम्हान हुसको प्रकास से तो मल्ला इसमें अल्टर्नेटली कोर्स रहते हैं एक पूरा इस्ट्रेक्ट्र लेकिन इसमें एक ही कोर्स में सकता हैं एक पूंद इसको कर सकता है यह और इसिक पूंद रहती है आपने से तो आपकिन कर सकता लेकिन इसमें क्या पर्गमेंट से पोना चाहिए और इसको और कोई नहीं बना सकता इसके लिए इस्किल फुली आपको चाहिए तो यह थोड़ा डिप्रेंस था जहां से आप और अच्छे से कर सकते हो तो दोस्तों कर आपको लास्ट मैं थैंक्यू जो कि मैं कभी बोलता नह नहीं कोर्सिस करूंगे मैं या तो कोई टेलीक्राम चनल बना देता हूं बहां से आप कनेक्ट हो सकते हो या पर मैं कहीं लिंक डालके आपको पीडिये प्रोवाइड करा दूंगा तो आपको ही हैं तैयारी करते रहें लगे रहें जो भी चाहिए आपको पैटन बनते हैं कुछेंस बनते हैं वह सारी में डीपली डीपली जाकर आपको समझा देता हूं बट आपको इतनी बड़ी वीडियो है जब आप नोट्स मना वो तो इसको आप दो मिनिट्स में एक मिनिट्स में पूरी आप पढ़ सकते हो ना जो एक जाम आये हाई वही बाली चाहिए आप पूरी ठीक है दो उस्तो मिलते हैं अगली गरास्पा